चोईबासा विधायक दीपक बीरुआ ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है और बालू घाटो से बालू के उत्खनन और व्यापार का अधिकार ग्राम सभा को देने की मांग की है उन्होंने 2004 में विधान सभा में लगु खनिच के उत्खनन और व्यापार के लिए पारित जारखन्ड समुदायन नियामावली और पेशा कानून का हवाला दिया और कहा कि अब तक जारखन्ड में इसका अनुपालन नहीं हो रहा आज पंचाइट के चेत्र में इस गाहों के चेत्र में अनुस्टी चेत्रों पर जडि बालू घाट है या मैंनल मिंड्र निर्ल का कोई भी रिसॉर्सर्स है तो उसको चालू करने के लिए उनके लिए निकालने के लिए तो इसलिए अगर ग्रामसवा को देना है तो इसके लिए पूरी तैयारी के साथ पूरा जो मेकैनिजम है उसको डेवलॉप करा करके और सरकार के साथ एक पार्टनर्शिप में अगर किया जाता है और उसका जो गाइडलाइन्स और या जो भी चीजें अच्छी तरह से अगर बना करके इंप्लिमेंट किया जाएगा तो निश्चित रूप से यह सफल हो सकता है और इसका फाइदा कंजूबरों को भी एक सस्ता वालू